राज्धानी दिल्ली समीत उत्तरभरती राज्यो में प्रोदूशन से हालात खराब होती जा रही है। दिवाली के आतिश बाजी के इलावा किसानों की ओर से जलाई जा रही पराली की वज़ह से हवा जहरीली हो रही है। वह ये प्रिशाशन भी पराली जलाने वाले किसानों पर सक्ती दिखा रहा है। उन्नाफ में पराली जलाने वाले किसानों पर प्रिशाशन ने कारवाई का फैसला किया है। कृशी विभाग के अधिकारियों ने किसानों से पराली ना जलाने के अपील की है। उपक्रिशी निदेशक मुकल तिवारी ने बताया कि हर नियाए पंचायत पर गोश्टिया की जा रही है और पराली जलाने को लेकर किसानों को जागरुक किया जा रहा है। और हर नियाए पंचायत पर गोश्टिया की गई हैं किसानों को अवगत कराया कि कि पराली न जलाएं और उनको डिकंपोजर उपलब्द कराया जा रहा है कि जिससे वो पना के उस पे छिड़कें और उसे पलट दें। इसके लिए यन्तरीकरन योजना कि अंत्रगतने कई इंतर उपलब्द कराया रहा है। जनपद में इस साल 11 फार्मशेनरी बैंक उपलब्द कराई जा रहे हैं। जिसमें सुपर सीडर है, सीधे पराली कटने के बाद, वो सीधे उससे बुवाई कर सकते हैं, और उसमें मिक्सिंग हो जाती है पराली की, और थोड़ा सा यूरिया डाल देते हैं, 20 किलो यूरिया प्रतिहक्टे डालते हैं, तो पराली सड़ जाती है, इसको तो प्रेरित करन पर प्राली वहां के गोबर की खाद मिल जाती है वो अपने खेत में डाल के उपज बढ़ा सकते हैं फिर भी अगर कोई किसान भाई को समझाने से या किसी कारण से नहीं मानता है जवर्दस्ती करता है तो उस पर अर्थ दंड की विवस्ता की गई है दंड को लेकर यह है कि अगर वो मना करने के बावजूद भी जलाता है तो उसे एक एकड़ तक जो खेती अगर उस जलाता है तो उस पर धाई जार रुपए की अर्थ दंड की विस्ता की गई है लेकिन इस बार एफ आई आर और उस पर रोक लगी हुई है कि वो ना किया जा लेकिन पहले भी था कि अगर एक बार करने पर उसे अर्थ दंड है और वो बार बार पुन्राविटी करेगा तो उसे एफ आई आर की लौच करने की कारवई की जा रही है आपको बता दे कि प्रदूशन पर नियंतरन के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने सुप्रीम कोट के निर्देश पर आदेश जारी किया है कि किसी भी सूरत में खेतों में धान की पराली ना जलाई जाए लेकिन प्रदेश के कई जिलों में सरकार की मनाही के बावजूद कि पराली जला रही हैं।